Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं एंड ये जो डिस्कशन रहेगा ये उत्तराखंड के जो GB Pant University of Agriculture and Technology है उसके एडमिशन प्रोसेस के रिगार्डिंग रहने वाला है। तो 2024 में अगर आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो, काफ़ी सारे यूजी कोर्सेज हैं एंड इंडिया की टॉप मोस्ट एक यूनिवर्सिटी है जो कि पंतनगर उत्तराखंड में लोकेटेड है। तो इस यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो अलग अलग डिफरेंट कोर्सेज में, यहाँ पर मेडिकल फील्ड से रिलेटेड मैक्सिमम कोर्सेज हैं, बाकी मैथ्स वालों के लिए भी हैं जैसे बीएससी एग्रीकल्चर है और बाकी और भी तरह तरीके के कोर्सेज हैं। तो जितने भी यूजी कोर्सेज हैं जो आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हो, चाहे आप पीसीएम ग्रुप से हो या पीसीबी ग्रुप से हो या आर्ट्स साइंस मतलब आर्ट्स वगैरह से हो, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हो कुछ कोर्सेज के लिए, ठीक है। तो उन सभी कोर्सेज की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे, कब इसके एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं, कब इसका एग्जाम होता है, क्या इसका प्रोसेस रहता है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं अपीयर होने के लिए। यानी कि पहले क्या होता था 2021 तक, मतलब 2021 तक जो है यहाँ पर क्या होता था, सिर्फ जो एडमिशन प्रोसेस होता था ये सिर्फ उन कैंडिडेट्स के लिए होता था जो उत्तराखंड से बिलोंग करते थे या उत्तराखंड का उनके पास डोमिसाइल होता था। लेकिन अभी 2022 से जो है यहाँ पर इसको जो है इसका जो एडमिशन प्रोसेस है अदर स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए भी ओपन कर दिया गया है। तो पूरी जो डिटेल्स हैं आप इस वीडियो में समझ लो एंड उसके बाद फिर जब इसका एप्लीकेशन फॉर्म आएगा तब मैं आपको इस चैनल पर अपडेट कर दूंगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो 2023-24 का ये प्रोस्पेक्टस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, ये कॉमन प्रोस्पेक्टस है यूजी, पीजी और पीएचडी प्रोग्राम्स के लिए। लेकिन अभी हम इस वीडियो में यूजी प्रोग्राम्स की ही बात करेंगे, ठीक है। तो अदर स्टेट वाले अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट इशू यहाँ पर ये रहता है कि आपको जो एंट्रेंस एग्जाम यहाँ पर देना पड़ेगा वो आकर आपको उत्तराखंड देना पड़ेगा, मतलब उत्तराखंड में आपको आना पड़ेगा। उत्तराखंड में इसके डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स हैं, तो वहां जो भी मतलब अलग अलग जगह पर सेंटर होते हैं वहीं देना पड़ेगा और किसी स्टेट में इसका एग्जाम नहीं होता। बस ये जो है थोड़ी सी एक लिमिटेशन है यहाँ पर, बाकी कोई भी इसके लिए एलिजिबल हो सकता है, ठीक है। तो पहले यहाँ पर बात करते हैं कि इसके एप्लीकेशन फॉर्म जो वो कब आते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो सेकंड पॉइंट में यहाँ पर लिखा है कि online filling of application form जो है, जो यूजी, मास्टर्स, एमसी और पीएचडी प्रोग्राम के लिए होता है, वो यहाँ पर 2023 में 1 मार्च से स्टार्ट हुए थे और 15 अप्रैल तक यहाँ पर फॉर्म थे। तो यहाँ पर 2024 के लिए भी आप सेम एक्सपेक्टेशन लगा सकते हो कि मार्च में जो है आपके यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो जाते हैं। तो मार्च के टाइम पे अगर आपको मतलब यहाँ पर एडमिशन लेना है तो मार्च के टाइम पे इस चीज के लिए आपको एक्टिव रहना पड़ेगा, आपको रोज जो है यहाँ पर चेक करना पड़ेगा, तो वेबसाइट चेक कर लेना, अदरवाइज मैं आपको इन्फॉर्म कर ही दूंगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेंगे, ठीक है। तो अप्रैल तक जो आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। जनरल ओबीसी के लिए फीस जो है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज रहती है, एससी एसटी और पीएच कैंडिडेट्स के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज रहती है, ठीक है। बाकी ईडब्ल्यूएस के लिए भी ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज ही रहेगी उनके लिए, because यहाँ पर अलग से कुछ नहीं लिखा है। और उसके बाद जो है यहाँ पर आगे चलते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ अदर स्टेट वाला अगर इन्होंने यहाँ पर कुछ लिखा है, ठीक है, बाकी नीचे लिखा होगा। तो पहले हम Eligibility वगैरह यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो ये आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन आपको फिल करना होगा। इसकी वेबसाइट है gbpuat.ac.in। इस वेबसाइट पे जाके आप अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वगैरह कर सकते हो जब इसका फॉर्म आएगा, ठीक है। तो ये उसी के सब स्टेप्स दिए हुए हैं। तो अभी हम आगे चलते हैं, ठीक है। तो ये आ, मतलब कॉलेज के बारे में इन्होंने बताया हुआ है, कॉलेज में क्या क्या चीज़ें रहती हैं, स्कॉलरशिप वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन दी है, प्लेसमेंट काउंसलिंग, लाइब्रेरी वगैरह और बाकी क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर admission criteria and entrance exam है। तो यहाँ पर अलग अलग कोर्सेज के लिए जैसे बीटेक वगैरह भी यहाँ पर होता है, तो उसकी यहाँ पर गाइडेंस दी हुई है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। उसके बाद यहाँ पर date and time of entrance exam अगर बात करें तो इस बार जून में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में तीन जून को ये एग्जाम हुआ था मास्टर्स और पीएचडी का, और जो यूजी और एमसीए का जो प्रोग्राम है उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम यहाँ पर चार जून को कंडक्ट करवाया गया था। एंड हर साल जो है इसका एग्जाम जून में ही कंडक्ट होता है। तो इस साल भी अगर आप अपीयर करोगे, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में अगर आप अपीयर होना चाहते हो, तो आप यही मानकर चलो कि आपका जो एंट्रेंस एग्जाम है वो यहाँ पर जून में ही कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर एग्जाम जो है वो आपका तीन घंटे का होता है, सुबह दस बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक। तो यहाँ पर इन्होंने एग्जाम सेंटर्स दिए हुए हैं, जैसे यूजी प्रोग्राम के लिए इन्होंने लिखा है, ये उत्तराखंड के ही सभी प्लेसेस हैं। पहला अल्मोड़ा है, फिर देहरादून है जो कि उत्तराखंड की कैपिटल है, फिर हल्द्वानी है, पंतनगर है जहाँ पे ये लोकेटेड है यूनिवर्सिटी, उसके बाद पिथौरागढ़ है, ऋषिकेश है और श्रीनगर गढ़वाल है। तो ये यूजी प्रोग्राम के आपके एग्जाम सेंटर्स हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। बाकी फिर ये फॉर्म वगैरह की फीस के बारे में इन्होंने फिर से यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। और उसके बाद जो है यहाँ पर नंबर ऑफ सीट्स और कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन दी है। तो ये पीएचडी प्रोग्राम्स की इंफॉर्मेशन दी है। हम अभी यूजी वाले पे चलते हैं, ये मास्टर्स प्रोग्राम की है। और उसके बाद जो है यहाँ पर ये है अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स की जो क्या बोलते हैं मतलब इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला जो प्रोग्राम है वो है इनका बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर। अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर करना चाहते हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो नंबर ऑफ सीट्स जब आप देखोगे तो इसको दो कैटेगरीज में इन्होंने डिवाइड करा है। पहले है यूए डोमिसाइल, यानी कि जो उत्तरांचल या फिर उत्तराखंड का जो डोमिसाइल है उनके लिए टोटल सीट्स जो यहाँ पर वन रिजर्व रखी गई है वो है वन थर्टी, और बाकी की जो सीट्स हैं वो है पेमेंट सीट्स यानी कि ट्वेंटी सिक्स। अब ये वाली जो पेमेंट सीट्स हैं, इस, इस ये वाली जो सीट्स हैं इसके लिए अदर स्टेट वाले एलिजिबल हैं। मतलब पेमेंट सीट के लिए अदर स्टेट वाले हों या फिर उत्तराखंड वाले हों, दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल रहते हैं। लेकिन जो यूए डोमिसाइल वाली सीट्स हैं उनके लिए सिर्फ वही कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे जिनके पास उत्तराखंड का प्रॉपर डोमिसाइल बना होगा, ठीक है। अब पेमेंट सीट बेसिकली डिफरेंट कैसे है, because payment seat का मतलब यह है कि आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा डोनेशन अमाउंट देना पड़ता है, ठीक है। मतलब जितनी भी फीस है उसके अलावा आपको जो है एक तरीके का ये सेल्फ फाइनेंस कोर्स बन जाता है जब आप पेमेंट सीट लेते हो यहाँ पे।
ठीक है, तो पेमेंट सीट मतलब ये है कि आपको उसके लिए एक्स्ट्रा फीस पे करनी पड़ती है, तभी वो आपको अलॉट होती है। तो अदर स्टेट वाले अगर एडमिशन यहाँ पर लेना चाहते हैं तो उनको जो फीस यहाँ पर देनी पड़ेगी वो ज्यादा देनी पड़ेगी। और दूसरी चीज ये भी है कि अदर स्टेट वालों को उनके कैटेगरी के रिजर्वेशन का कोई भी बेनिफिट यहाँ पर नहीं मिलेगा, उनको एज ए जनरल कैटेगरी ही ट्रीट किया जाता है। अगर आपको अपनी कैटेगरी का बेनिफिट लेना है, चाहे आप ओबीसी में है, एससी में, एसटी में है या फिर पीएच कैटेगरी में है, तो आपको जो है सर्टिफिकेट जो दिखाना होगा कैटेगरी का या कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो आपका उत्तराखंड का ही बना होना चाहिए। अगर अदर स्टेट का होगा तो वो नहीं चलेगा, और अदर स्टेट वाले जो भी हैं वो जनरल कैटेगरी से ही फॉर्म अपना फिल करें। ठीक है, तो एग्रीकल्चर अगर आप करना चाहते हैं तो या तो आपने ट्वेल्थ जो यहाँ पर एग्रीकल्चर से किया हो या फिर साइंस स्ट्रीम से किया हो, चाहे मैथ्स से किया हो, बायो से किया हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मिनिमम जो आपकी परसेंटेज है क्लास ट्वेल्थ में वो आपकी फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, और बाकी जितनी भी अदर कैटेगरीज हैं, reserve categories, OBC, SC, ST, उनके लिए forty seven point five percent minimum criteria रखा गया है। उसी तरीके से बीएससी ऑनर्स कम्युनिटी साइंस है, सेवेंटी सीट्स यहाँ पर उत्तराखंड वालों के लिए, टेन सीट्स पेमेंट सीट्स हैं। और इसमें भी अगर आपने एग्रीकल्चर से इंटरमीडिएट किया है या साइंस से किया है, मैथ्स या बायो से, तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो, सेम क्राइटेरिया है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर सबसे अच्छा जो कोर्स है इस यूनिवर्सिटी का वो है वेटनरी साइंस। तो bachelor in veterinary science and animal husbandry, जिसे हम शॉर्ट में बीवीएससी एंड एएच बोलते हैं, इसकी जो टोटल सीट्स हैं उत्तराखंड वाले कैंडिडेट्स के लिए वो है 62, और इसी की सबसे ऊपर मेरिट जाती है, और पेमेंट सीट जो यहाँ पर 24 है। ठीक है, तो पेमेंट सीट मतलब काफी ज्यादा यहाँ पर महंगी है, शायद मेरे हिसाब से तीन या चार लाख रुपए ज्यादा जाते हैं हर साल अगर हम बीवीएससी की बात करें। ठीक है, इन कंपैरिजन टू जो आपकी उत्तराखंड डोमिसाइल की सीट है। तो फीस वगैरह की भी इंफॉर्मेशन इस प्रोस्पेक्टस में है, बाकी कभी आपको अलग से एक वीडियो में बता दूंगा कितनी फीस वगैरह होती है पेमेंट सीट्स के लिए। ठीक है, तो वो अभी हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। तो बीवीएससी के लिए आपके पास देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश, ये चार सब्जेक्ट आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए। मैथ्स वाले इसमें एलिजिबल नहीं होते। ठीक है, तो ये सारी चीजें, बाकी परसेंटेज का क्राइटेरिया, क्राइटेरिया जो वो सेम है। उसके बाद नेक्स्ट जो कोर्स है वो यहाँ पर बीएफएससी है, बैचलर इन फूड साइंस। ठीक है, तो इसमें आपका क्लास ट्वेल्थ साइंस के साथ होना चाहिए, उसमें बायो होना चाहिए और वही क्राइटेरिया फिफ्टी और फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव वाला। फिर उसके बाद बीटेक इन फूड टेक है, ये थर्टी सीट्स रहती हैं, इसमें पंद्रह सीट यूके वालों के लिए, पंद्रह अदर स्टेट वालों के लिए, और इसमें जो है आपकी पेमेंट सीट कोई भी नहीं है। ठीक है, because पंद्रह स्टेट की रखी है और पंद्रह इन्होंने आउटर साइड की रखी है, आउट स्टेट मतलब अदर स्टेट्स की। तो इसमें आप पीसीएम से अगर आपने किया है या पीसीबी से करा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने पीसीएमबी से करा। उसके बाद ये बीटेक बायोटेक है। ठीक है, तो इसके लिए भी फोर्टी सीट्स हैं, ट्वेंटी उत्तराखंड वालों के लिए, ट्वेंटी अदर स्टेट के लिए, तो ये है। और बाकी पीसीबी हो, पीसीएम हो या फिर पीसीएमबी हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अदर ये बीटेक कोर्सेज हैं, इनका जो सिलेक्शन होता है वो आपके जेई मेंस के थ्रू होता है, तो इसके बारे में हम लोग अभी बात नहीं करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स लिखा है, तो यहाँ पर आप फीस के बारे में देख भी सकते हो, इन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन दी है। तो बीवीएससी और एनिमल हस्बेंड्री का जो कोर्स है उसकी five lakh rupees per annum के अकॉर्डिंग यहाँ पर फीस लगती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये लिखा है कि however 50% payment seats for UG program will be reserve for the other state candidates, if other state candidate for payment seats are not available, ठीक है, तो उसके लिए जो है फिर उत्तराखंड वालों को जो है चांस दिया जाएगा अगर मान लो पेमेंट सीट्स जो है सारी के सारी फुल नहीं होती हैं, ठीक है। तो ये सारी इन्होंने जो है यहाँ पर, अ, फीस के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर चलते हैं, तो ये रिजर्वेशन वगैरह का क्राइटेरिया है, ओके। तो ये जब सीट मैट्रिक्स मतलब आप कंप्लीट देखना चाहोगे तो वो मैं आपको बता दूंगा कैसे सीट मैट्रिक्स यहाँ पर डिवाइड होती है। तो उसके बाद ये स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, आईसीआर वगैरह जो है कभी-कभी कुछ, आ, मतलब कई जगहों से क्या करते हैं कैंडिडेट्स को स्पॉन्सर करते हैं तो उनका डायरेक्टली यहाँ पर एडमिशन हो जाता है। अब यहाँ पर, अ, टेस्ट की बात करें, जो आपका एंट्रेंस एग्जाम का टेस्ट होगा वो किस टाइप का रहेगा और क्या-क्या क्वेश्चंस इसमें रहेंगे, तो देखो यहाँ पर आपके, अ, तीन पेपर होते हैं, ठीक है, अलग-अलग स्ट्रीम के लिए। अगर आपने अपना क्लास ट्वेल्व जो है वो पीसीबी से कंप्लीट किया है तो आप कोड जीरो वन का पेपर दोगे। अगर आपने पीसीएम से करा है और आप किसी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो यूजी में तो आप पीसीएम पेपर कोड जीरो टू का दोगे। और अगर आपने एग्रीकल्चर से किया है यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर साइंस आपका था ट्वेल्थ में, तो आप कोड जीरो थ्री का पेपर दोगे। तो इसमें बेसिकली होता क्या है कि फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस जो हैं वो आपके यहाँ पर रहते हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के। बाकी अगर आप बायोलॉजी से हो तो बायोलॉजी के सेवेंटी क्वेश्चंस होंगे, अगर आप मैथमेटिक्स से हो, मैथ्स, मैथ्स वाली साइड से हो तो आप सेवेंटी क्वेश्चंस मैथ्स के करोगे, और अगर आप एग्रीकल्चर साइंस से हो तो सेवेंटी क्वेश्चंस उसमें एग्रीकल्चर के रहेंगे। बाकी इसके अलावा जो थर्टी क्वेश्चंस होते हैं वो आपके यहाँ पर मेंटल एजिलिटी के होते हैं। मेंटल एजिलिटी मतलब वो सिंपल रीजनिंग वगैरह आती है और छोटे मोटे जो एलिमेंट्री मैथ्स के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, प्रॉफिट लॉस, ये सब जो टॉपिक्स हैं उनके क्वेश्चंस होते हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं इस पेपर में पूछी जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये लिखा है कि भाई तीन मार्क्स जो है वो आपको करेक्ट आंसर करने के लिए मिलेंगे। तो जब आप यहाँ पर देखोगे कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं तो सेवेंटी, थर्टी, हंड्रेड, मतलब टू हंड्रेड टोटल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी आपके फिजिक्स केमिस्ट्री के हो गए, सेवेंटी आपके, अ, मतलब हंड्रेड वो हो गए, और सेवेंटी मान लो आपके बायो के हो गए और थर्टी आपके मेंटल एबिलिटी के हो गए। तो टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चन है। हर क्वेश्चन करेक्ट करने पर आपको थ्री मार्क्स दिए जाएंगे। टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पर पेपर रहता है। और साथ में ये भी लिखा है कि वन मार्क्स जो है वो आपका नेगेटिव करेगा। अगर आप कोई भी क्वेश्चन का आंसर जो है वो गलत अटेम्प्ट करते हो तो वन मार्क्स आपके यहाँ पर डिडक्ट कर लिए जाएंगे, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर कैलकुलेटर वगैरह का यूज प्रोहिबिटेड है, वो आपको यहाँ पर अलाउ नहीं किया जाता। बाकी काउंसलिंग वगैरह जो है अब इसकी ऑनलाइन ही होती है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक क्या होता था, पंतनगर में जो GB Pant University है वहां पर काउंसलिंग जाके ऑफलाइन करवानी पड़ती थी, लेकिन अब क्या है, पहले ऑनलाइन काउंसलिंग होती है, अलॉटमेंट आपका हो जाता है, उसके बाद आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वहां पर जो इंस्टीट्यूट है वहां पर आप जाते हो, ठीक है। बस यही सारी चीजें हैं। और यहाँ पर यूजी प्रोग्राम्स के लिए कुछ कैटेगरीज हैं, ये मैं आपको बता दूंगा कभी एक अलग वीडियो में, ठीक है।
तो ये वेटेज वगैरह इससे मिल जाता है थोड़ा बहुत। तो बस यही सारी चीज़ें हैं। फिर ये मास्टर्स प्रोग्राम वगैरह के बारे में इन्फॉर्मेशन है, यूजी के लिए सिर्फ इतनी इन्फॉर्मेशन है। बाकी इसके जो भी फर्दर और इन्फॉर्मेशन होगी इंपॉर्टेंट उसको मैं अलग वीडियोस में आपको बता दूंगा। और बाकी जब इसका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा, जब ऑफिशियल नोटिस आएगा 2024 के लिए, तो आपको उसके बारे में भी अपडेट दे दिया जाएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें और बेल आइकन को प्रेस करके रख लें। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक कर देना और बाकी अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर।